नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं फरियाली मीठा मिक्सचर, जिसके लिए हमें चाहिए साबूदाना। ये साबूदाना पफ्ड साबूदाना होता है, ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। ये हमने ली है आलू की कतरन, जिसे हम उबाल कर और सुखाकर बनाते हैं, ये भी मार्केट में मिल जाती है। मूंगफली के दाने, पिसी हुई शक्कर, फरियाली नमक और काली मिर्च। तो आइए शुरू करते हैं हम फरियाली मिक्सचर बनाना। हमने तेल चेक कर लिया, हमारा तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे साबूदाने। हमें इसे थोड़े थोड़े करके डालने हैं। हम इसे बिल्कुल मीडियम आंच पर इसे धीमे धीमे पकाएंगे और ये पफ्ड होके बिल्कुल ऊपर आ जाएंगे। ये देखिए, ये ऊपर आने लगे। हमें इसे थोड़ी मीडियम आंच पर पकने देना है ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और अंदर से कच्चे ना हो। जब तक ये पक रहे हैं तब तक हम इसके लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। हमने ये पिसी हुई चार चम्मच शक्कर ली है। शक्कर आप आपके स्वाद अनुसार ले सकते हैं। हमने इसमें एक छोटा चम्मच फरियाली नमक लिया है और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। हमारे साबूदाने अच्छे से पक गए हैं, हम इन्हें निकाल लेते हैं। हमें इसका तेल अच्छे से निकाल लेना है। हम ये बाकी के बचे हुए भी निकाल लेते हैं।
हम इसी तरह से बाकी के भी तलते जाएंगे थोड़े थोड़े कर कर। जब तक हमारे ये हो रहे हैं तब तक हम इसमें हमारा मसाला मिला लेते हैं। मसाला हमें गरम गरम जितनी बार निकालते जाएंगे उतनी बार मिलाते जाना है ताकि मसाला इसमें अच्छे से चिपक जाए। हम बाकी के साबूदाने भी इसी तरह से निकालेंगे और उसमें भी मसाला मिलाते जाएंगे। हमने सभी साबूदाने को अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम आलू की कतरन को फ्राई करेंगे। ये फ्राई हो गई, हम इसे निकाल लेते हैं और इसमें भी मसाला मिला लेंगे और बाकी की कतरन भी इसी तरह तल लेते हैं। हमने आलू की कतरन भी फ्राई कर ली है। अब हम Mungfali को फ्राई करते हैं। ये सारा मिक्सचर बनाने का आता है, ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इससे मिक्सचर बनाने में बहुत ही आसानी होती है। हमारी Mungfali भी फ्राई हो गई है। अब हम गैस बंद कर देते हैं। इसमें भी मसाला मिक्स कर देते हैं। अब हम बचा हुआ मसाला पूरे मिक्सचर में मिक्स कर देते हैं और इसे अच्छे से मिला लेते हैं। ये मसाला हमें गरम गरम मिक्सचर में ही मिक्स करना बहुत ज़रूरी है ताकि इसका फ्लेवर अंदर तक चले जाए। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। ये देखिए हमारा मिक्सचर कितना अच्छा दिख रहा है। अब हम इसे ठंडा होने देते हैं। ठंडा करके इसे हम एयर टाइट बॉक्स में भरकर रख सकते हैं। हम इसे ठंडा होने देते हैं।
हमारा फरियाली मिक्सचर ठंडा हो गया है। अब हम इसे सर्व भी कर सकते हैं और इसे एयर टाइट डब्बे में भरकर आप कई दिनों तक इसे खा सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। हमारे आने वाले वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।